Hello Friends, Mithous Kitchen में आप सभी का स्वागत है, आज हम पनीर अंगूरी बनाने वाले हैं, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बिल्कुल मार्किट में जो आप रेस्टुरेंट पे पनीर अंगूरी खाते हैं, वही रेसिपी हम अपने घर पर बना सकते हैं, वो भी बहुत सिंपल इंग्र रंगोरी बनाना शुरू करते हैं, उसके लिए 500 ग्राम पनीर लिया है, तो सबसे पहले हम पनीर रंगोरी के लिए पनीर के कोफ्ते बना कर त्यार करेंगे, तो यह पाउल ले रिया मैंने, और प्लीटर की हेल्प से मैंसे ग्रेट कर लूगी, आप चाहें तो इसे हांसे मैश भी कर सकते हैं, पनीर को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है, तो चलिए अब रूमिश में थोड़ी से मसाले हैं, यहां मैंने यह नमक लिया है, आधा चमच, आप अपने टेस्ट के कोडिंग डाल सकते हैं, लाल मिश पाउडर एक चौथाई चमच, गरम मसाला एक करो दो भाजे डाल, मैंने अच्छे से मिक्स कर लाएं, तो यह हमारा एक दो बनकर तयार हो गया है अब हम इसे फटा फटे बनाकर तयार करेँगे, तो गोप्ते बनाने कलिया थोड़ा थोड़ा पनीर का पेस्ट ली जिए हाते पे और इस तरीके से पाउडर या तो आप लंबे लंबे बनाऊंगी आप बैसे भी बना सकते हैं तो यहां मैं यह इस तरीके से लंबे कोफटे बनाने वाली हूं इस तरीके से आपको लंबे-लंबे कोफटे बना लेने हैं तो इसे हम एक प्लेट पे रख लेते हैं और इसी तरीके से बाकी कोफटे बना कर भी त्यार क क्रिस्पिनेस चला जाता है तो यह एक ट्रिक है आपको इसे यूज करना है तो मैंने यहाँ 8 कोफते बनाए है मैक्सिमम 8 कोफते एक प्लेट में सर्फ कर सकते हैं इन्हें मैं साइड में रख देती हूँ इन्हें हम सबसे एंड में साई करेंगे तब तक पहले हम ग्रेवी बनाकर त्यार कर लेते हैं तो यहां मैंने ग्रेवी बनाने के लिए दो मेडिम साइज के प्यास को बारिक काट लिया है बिल्कुल बारिक बारिक काटना है हमें यह देखिए इस तरीके से बिल्कुल बारिक बारिक काट ले जीरह लिया है, एक चम जीरह लिया है。 aदzerak का paste लिया है अब लेसन यूस करते है तो अदरक लेसन का paste यूस कर सकते हैं और स्चोटा भूल चीनी का तुपडा लिया है तो तेज पते लिये है और यहाँ मैंने यह लिये हैं दो लॉंग और यह 2 हation की लाइची यहां 2 हड़ी लाइची हैं जिनने मैं इस तरीके से कूट LIA यहां भी भी लेना है यहां मैंने टमाटर लिया हैं तो 4 मीडियाम साइस की टमाटरों को इस तरीके से रफली काट लिया है 2 हरीमिश ली है यह थिखी वाली हरीमिश है अगर आप कम थिखी यूज़ कर दें तो आप इसे थोड़ा ज्यादा भी ली सकते हैं और यहां मैंने 6-7 काजु ली है जिनने मैंने थोड़ी दिर के लिए पानी में भीखो कर रखा था तो इन तीनों चीज़ों को हम मेक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे अगर आप काजु नहीं डालना चाहते तो मत डालिए लेकिन काजु डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसलिए मैंने यहां काजु का यूज किया है तो चलिए पटा-पट से पनी रंग इस डालने जीनों जिरा अच्छे से ब्ढ़ से Colonel ढाल देना डाल डाल देते है हरीलाईची डाल देते तेज़िफ पता डालेंगे सबीचीज के हलका सब भूल लेते हैं सबीचीजे ब्ढ़ चूपी है तो मैं इसे प्याच चालूँगी प्याज के हलका सुनहरा होने तक हम इसे भूनेंगे और इसी स्टेज पर मैं इसमें अगरका पेस्ट डाल देती हूं तो प्याज हमारा लाइट गोर्डल ब्राउन करका हो गया है अब हम इसमें मसाले आड़ करेंगे यहां पीने आधा चमच हल्दी पाउडर लिया है यह डाल देते हैं एक चमच कषमीजी लालमिष् गरी देज एज दिभॉडर लिया यह डाल देते हैं यह शूगर介ций लेकिन अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इससे skip कर सकते हैं तो चलिए सभी मसालो को अच्छ से mix कर लेते हैं इस ऐन्म जब आप मसाले डालते हैं तो हमिशा गयस के ड्लीम को लो पर ही रखां करें तो मसाले हमारे अच्छ से भून चुके हैं अब हम इसमें टमाटर और काजु का हमनें पेस्ट उनाया था उसे डाल देते हैं सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और टमाटर को हम तब तक भुनेंगे, जいる तक कि इसमें से ओईल ना निकलनी लगे मसाले अच्छे से ना भून जाएं तब यसे बून लेते हैं गैस के flame को लो पर रहेंगे low to medium flame पर ही बूनेंगे आप जतना मसालों को low to medium flame पर भूनते है उतना ही बड़े तेस्ट आपके सबजी में आता है तो हमारी दीतीव अच्छे से बून चुकी है मसाले ने ओईल चोड़ना शुरू कर दिया है, अब हम इसमें कुछ चीजे एड़ करेंगे, तो यहां मैंने यह गरम मसाला लिया है, अधा चम्मच इसमें गरम मसाला डाल देते हैं, एक चम्मच नमक डाल देते हैं, फ्रेंट्स नमक मैं शुरू में आड़ करना भूल गई जब मुनें पहले दाले टालेते तभ भियां आप इसमें नमक दाल दे उस्टाइम पे अब मैं यहां धर की मलाई दाल देती हु इसमें य मैंने मद्या है तक ने दो- तीन बने चमच बंदेक बन दो, चमच में उसे पेट लिया है तो ये घर की फ्रेश मलाई है, रखीवी मलाई का यूज ना करें, धर में जो फ्रेश मलाई होती है, वईडी डाले इसमें, इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, मलाई या फिर दही डालते टाइम, आप हमेशा कैस के फ्लेम को लो परी रखें अरघर टाएल इसमें पानी गएं, यहां मैंने 1T 500 पानी लिया है, में इसमें 1Tough पानी डाले की घर को तो आधा कप पानी दालें और थोड़ा पतली gravy पसंद है तो थोड़ा पानी बढ़ा सकते है और भी तो इसे अब हम धखकर 15 मिनिट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे तो 15 मिनिट हो चुके हैं धखकर अटाकर चेक कर लेते हैं देखिए हमारे कितनी बढ़ा gravy बन का त्यार हुई है कितना बढ़ा कलर आया gravy का इसे अच्छे से mix करते हैं इसकी consistency बिल्कुल perfect है हमें इसे और ज्यादा गड़ा नहीं करना है और नहीं पकाना है तो gas को बंद कर देते हैं और gravy को ढटकर side में रखेंगे तब तक हम अपने कोफटों को fry करेंगे कोफटों को फ्राइ करने के लिए यहां मैंने पैन में गरम कर लिया है हमें medium hot oil चाहिए बहुत तेज गरम कोपत को न inject, C ये क्यरा है के टाल कि पनीर का प्राइब गुड़ा की नहीं पोफटेजेंगे उनकी binding प्रॉपर हुई है तो इसे हम मेडियम फ्लेम पे फ्राइ करने वाले हैं ताकि जो कोफते हैं वो आमदा तक सिख जाए अच्छे से इसमें आपको कोई भी कच्छा पन ना लगे तो दोनों तरफ से हम इने पलट पलट कर लाइट गॉर्डन ब्राउन कलर का होने तक प्राइ कर लेंगे कोफ्ते अच्छ में अर्चे से व्यृह हो गए हैं अर्विने अच्छन पर निकाल लेते हैं ग्रेवी आपे भी त्यार हो गए हैं ग्रेवी को बेट में बीर्ट में हैं आपण आप कोफ्तों पयार करना क्आए पास कर देंक अगर आपको ये पनीर अंगुरी कोफते की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल भीना भूलेगा रेसिपी को फैमिली और फ्रेंक्स में शेयर करें और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी थैंक्यू